जासी के थाना कोदवाली के अंतरगत गाउं में नकली और अवेट शराब पकड़ी गई जिसमें 11,000 क्वार्टर 550 लीटर केमिकल नकली रैपर वा बारकोड परची इत्यादी सामान पकड़ा गया एक लीटर केमिकल में तीन लीटर पानी मिलाकर शराब बनाई जाती थी स्वार्ट टीम और कोटवाली पुलिस को एक इंफर्मिशन मिली जिससे एक पीकप पकड़ी गई और उससे एक व्यक्ति ग्रफ्तार किया गया है और उससे जो बरामदगी की गई है वो 47 अदद रैपर, 836 अदद धकन और कुल 550 लीटर अवायद मदिरा है और इसके अलावा इनका जो रामटेरियल है जिसके दोरा लगभग 1100 पाउच, 11000 ये वार्टर बोतले मनाते इनका मोडस अपरंडे ही यह रहा है कि जो शराब की दुकानों से शराब भी करके लोग बोतले फेक देते हैं अन्यूजड बाहर पड़ी रहती हैं उनके रैपर और उनके धकन ये ले करके दूसरी बोतलों में या उनकी उनहीं बोतलों में दूसरी ये नकली मदिरा भर करके ये उसकी सप्लाई करते हैं इस संदर में तीन लोग भागे हुए हैं उन लोग के कोवांशित किया गया हमको शिक्रियम गृतार करेंगे और हमारी टीम ने ये अवैद मदिरा जो नकली शराब बना करके जिससे बहुत जनहानी भी होती है तो उसमें अच्छा काम किया है इसके लिए पूरी टीम को हमन इसके एपनादिक इस के संदर में हम inigation करके सुचनाय कट्र करेंगे और इस पूरे गिरोह और इस तरह के और भी जो गिरोह आःए जो नकली शराब का सप्लाइब करते हैं या उसको बनाते हैं। इसको हम पूरी तरीके से यहां से समाप्ट करके करने के संदर में आगी बढ़ रहे हैं। फिर उसे नकली बोतल में पैक करके बेचा जाता था। जिसकी अनुमाने तराशी करीब साड़े पांच लाक रुपए है जिसमें एक वैक्ति को पकड़ लिया गया है। बागी तीन आरोपी मौके पर फरार हो गए। पुलिस का कहना है कि जल्द से जल्द तीनों आरोपीयों को पकड़ लिया जाएगा। यह केमिकल दो तीन प्रकार की केमिकल एकठा करते हैं। उसको मिक्स अप करते हैं। उसमें कुछ मातरा शराब की होती है। बाकी मातरा केमिकल की होती है। यह जो और्डनी शराब होती है उससे कम पैसे में तयार हो जाती है। और उससे ज़्यादा तीखी होती है। झाल